जय हिंद बच्चों। Two Stories about Flying में हम अब दूसरी कहानी पढ़ेंगे। इस दूसरी कहानी का नाम है The Black Aeroplane, यानी काले रंग का विमान। ये कहानी एक विमान के बारे में है और ये कहानी एक पायलट के बारे में भी है। बहुत अद्भुत कहानी है, तो आइए पढ़ते हैं। The moon was coming up in the east behind me. जो चंद्रमा है धीरे धीरे उभर रहा था आसमान पे, पूरब की दिशा में, बिहाइंड मी मेरे पीछे। And stars were shining in the clear sky above me. और तारे टिमटिमा रहे थे, चमचमा रहे थे बहुत ही सुंदर से आकाश में, जो कि एकदम क्लियर था। क्लियर का मतलब है उस पर कोई बादल नहीं थे, एकदम साफ आसमान था। उस पर तारे टिमटिमा रहे थे और धीरे धीरे चंद्रमा उभर के आ रहा था। There wasn't a cloud in the sky. आसमान में एक भी बादल नहीं था। I was happy to be alone high up above the sleeping countryside. मैं बहुत ही खुश था। हैप्पी मतलब खुश। और ये जो कहानी है ये एक पायलट की दृष्टि से सुनाई गई है, तो इसमें खुश कौन है? मैं। मैं यानी कि पायलट। मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, मैं बहुत खुश था। अलोन, अलोन मतलब अकेले, एकदम अकेले में उड़ान भर रहा था। हाई अप यानी काफी ऊंची उड़ान भर रहा था। Above the sleeping countryside. Sleeping countryside का मतलब क्या है? जो कंट्री साइड था, जो खेत खलिहानों वाला एरिया था, वहां पे सभी लोग जो आसपास के घरों में थे वो सबके सब सो रहे थे क्योंकि रात का समय था। I was flying my old Dakota airplane over France back to England. Flying का मतलब क्या होता है? उड़ाना। ओल्ड यानी कि पुराना। डकोटा एयरप्लेन, जो एयरप्लेन है वो डकोटा कंपनी का था। कहाँ पे उड़ा रहा था? ओवर फ्रांस, फ्रांस के ऊपर से उड़ा रहा था और वहां से मैं वापस इंग्लैंड आ रहा था। I was dreaming of my holiday and looking forward to being with my family. मैं मन ही मन छुट्टी के सपने देख रहा था। ड्रीमिंग का मतलब है सपने देखना, हॉलिडे यानी कि छुट्टी, and looking forward to being with my family. और मैं सोच रहा था कितना अच्छा होगा जब मैं अपने परिवार के साथ होऊंगा। I looked at my watch. मैंने अपनी घड़ी की तरफ देखा। वॉच क्या होती है? हाथ की घड़ी। 1:30 इन द मॉर्निंग, सुबह के 1:30 बजे थे, या फिर आप कह सकते हैं रात के 1:30 बजे थे। I should call Paris control soon, I thought. अब मुझे पेरिस कंट्रोल को फोन करना चाहिए, मैंने सोचा। थॉट मतलब सोचा। As I looked down past the nose of the airplane, As I looked down past the nose of the aeroplane, I saw the lights of a big city in front of me. जैसे ही मैंने नीचे की तरफ देखा, एरोप्लेन की नोज के आगे, एरोप्लेन यानी विमान की जो नोज होती है, नोज क्या होती है? वो जो विमान का सबसे आगे वाला हिस्सा होता है, सबसे सामने वाला हिस्सा, मैंने उसके आगे की तरफ जैसे ही देखा, I saw the lights of a big city in front of me. मेरे सामने उस विशाल शहर की बहुत सारी लाइट्स थी। रात के समय जब नीचे सड़क पे या घरों में या इधर उधर लाइटें जलती हैं तो वो ऊपर से कितनी आकर्षक दिखाई देती हैं। मैंने वही लाइटें देखी उस बड़े शहर की। I switched on the radio and said, मैंने रेडियो ऑन किया और बोला, and said, Paris Control, Dakota DS 088 here. Can you hear me? I'm on my way to England. Over. Paris Control, ये डकोटा DS 088 विमान है, क्या आप मुझे सुन सकते हैं? मैं इंग्लैंड आ रहा हूं। Over. The voice from the radio answered me immediately. Radio पे जो आवाज थी उन्हें तुरंत मेरा मैसेज मिल गया और उन्होंने तुरंत जवाब दिया। आंसर का मतलब है जवाब देना या रिप्लाई करना। इमीडिएटली मतलब तुरंत। DS 088, I can hear you. You out to turn 12 degrees west now. DS 088 over. DS 088, मैं आपको सुन सकता हूं, आपको 12 डिग्रीज वेस्ट पे घूमना है। अब समय आ गया है कि आप 12 डिग्रीज वेस्ट पे घूम जाएं। वेस्ट का मतलब पश्चिम, पश्चिम दिशा की तरफ आप 12 डिग्रीज 12 डिग्री मुड़ जाइए। DS 088 over. I checked the map and the compass, switched over to my second and last fuel tank and turned the Dakota 12 degrees west towards England. अब ये संदेश मिलने के बाद मैंने क्या किया? मैंने मैप चेक किया। मैप यानी कि जो नक्शा है, मैंने नक्शे को चेक किया। एंड द कंपास, कंपास यानी कि, और मैंने कंपास भी चेक किया। कंपास क्या होता है? एक डिवाइस होती है ऐसे गोल से जिसपे धुरी बनी होती है, वो हमें बताती है कि हम कौन सी दिशा में हैं। तो वो कंपास मैंने चेक किया। Switched over to my second and last fuel tank, जो मेरा दूसरा और अंतिम फ्यूल टैंक था, जो मेरे तेल की टंकी थी, मैंने उसको ऑन किया। And turn the Dakota 12 degrees west towards England. और जो डकोटा है यानी कि मेरा जो विमान है उसको मैंने 12 डिग्री पश्चिम की दिशा में इंग्लैंड की ओर मोड़ लिया। I'll be in time for breakfast, I thought. नाश्ते तक तो मैं पहुंच जाऊंगा, मैंने सोचा। A good big English breakfast, एक बहुत ही बढ़िया सा अंग्रेजी breakfast. Everything was going well. It was an easy flight. सब कुछ बहुत अच्छे से जा रहा था। एवरीथिंग यानी कि सब कुछ। गोइंग वेल का मतलब है अच्छे से जाना, यानी कि बिना किसी दिक्कत के काम हो रहा था। It was an easy flight. ये बहुत ही आसान फ्लाइट थी। फ्लाइट यानी कि हवाई यात्रा। Paris was about 150 kilometers behind me when I saw the clouds. Paris करीब 150 किलोमीटर पीछे था जब मैंने बादलों को देखा।
स्टॉर्म क्लाउड्स, तूफान के बादल। They were huge, वो काफी विशाल थे। They looked like black mountains standing in front of me across the sky. और ऐसे लग रहा था जैसे कि काले काले बादल हों। लुक्ड लाइक का मतलब है देखने में ऐसा लग रहे थे। ब्लैक माउंटेन्स यानी कि काले रंग के पहाड़, काले रंग के पर्वत। Standing in front of me, जैसे कि वो काले रंग के पर्वत बिल्कुल मेरे सामने खड़े हों, अक्रॉस द स्काई यानी कि आसमान के पार। I knew I could not fly up and over them. मुझे मालूम था कि मैं ऊपर की तरफ उड़ करके उनके पार नहीं निकल सकता। And I did not have enough fuel to fly around them to the north or south. और मेरे पास इतना ईंधन भी नहीं था कि मैं नॉर्थ यानी कि उत्तर की दिशा या फिर दक्षिण की दिशा से होते हुए उनको पार करके साइड से निकल जाऊं। I ought to go back to Paris. मुझे तो शायद पेरिस वापस जाना पड़ेगा। I thought, मैंने सोचा। But I wanted to get home, लेकिन मैं घर जाना चाहता था। I wanted that breakfast. मुझे घर जाकर के वो नाश्ता करना था। I'll take the risk, I thought. मैं ये जोखिम उठा ही लेता हूँ। रिस्क का मतलब है जोखिम। टेक द रिस्क का मतलब है जोखिम उठाना। I thought, मैंने सोचा। And flew that old Dakota straight into the storm. और वो जो डकोटा प्लेन है मैंने सीधा उस स्टॉर्म यानी कि उस तूफान के बीच में, और मैंने अपना डकोटा प्लेन सीधा उस तूफान की ओर उड़ा लिया। Inside the clouds everything was suddenly black. अब जब मैं बादलों के बीच में घुस गया तो मैंने देखा सब कुछ अचानक से एकदम काला हो चुका था। It was impossible to see anything outside the aeroplane. और आसपास इतने अधिक घने काले बादल थे कि विमान की खिड़की से बाहर देखने पर भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा था सिवाय उन काले, सिवाय उन काले बादलों के। इम्पॉसिबल का मतलब होता है असंभव। सी एनीथिंग का मतलब है कुछ भी देख पाना। आउटसाइड द प्लेन यानी कि विमान के बाहर। The old aeroplane jumped and twisted in the air. अब ऐसे में जो मेरा पुराना विमान था वो एकदम से उछलने लग गया। And twisted in the air, और हवा में घूमने लग गया। I looked at the compass, मैंने कंपास की तरफ देखा। I couldn't believe my eyes. I couldn't believe my eyes का मतलब है मुझे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। The compass was turning round and round and round. जो कंपास है वो बार बार गोल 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 घूमे जा रहा था। It was dead, it would not work. जैसे कि वो एकदम बंद पड़ चुका था और वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। The other instruments were suddenly dead too. I tried the radio. जो बाकी के इंस्ट्रूमेंट्स थे यानी कि जो बाकी के यंत्र थे मेरे विमान में, अचानक उन्होंने भी काम करना बिल्कुल बंद कर दिया था।
I tried the radio. मैंने रेडियो को उठा करके बात करने की कोशिश की। Paris control, Paris control, can you hear me? Paris control, Paris control, क्या आप मुझे सुन सकते हैं? There was no answer. मुझे कोई उत्तर नहीं मिला। The radio was dead too. जो रेडियो था वो भी बंद हो चुका था। I had no radio, no compass, and I could not see where I was. I was lost in the storm. मेरे पास अब रेडियो नहीं था, कंपास नहीं था, और मैं ये भी नहीं देख सकता था कि मैं कहां पर हूं। मैं तूफान में खो चुका था। लॉस्ट का मतलब है खो जाना। Then in the black clouds quite near me, और उसके बाद जो काले काले बादल थे मेरे काफी करीब, क्वाइट नियर मी मतलब मेरे काफी पास, I saw another aeroplane. मैंने एक दूसरा विमान देखा। It had no lights on its wings. उसके विंग्स पे यानी उस विमान के पंख पे कोई भी लाइट नहीं थी। But I could see it flying next to me through the storm. लेकिन मैंने देखा कि वो बिल्कुल मेरे बराबर में उड़ रहा है तूफान के बीच में। I could see the pilot's face turned towards me. मुझे पायलट का चेहरा दिखाई दिया जो कि मेरी तरफ मुड़ा हुआ था। टर्न का मतलब है मुड़े होना, टुवर्ड्स यानी मेरी ओर। I was very glad to see another person. मुझे बहुत ही खुशी हुई एक दूसरे व्यक्ति को देख करके। He lifted one hand and waved. उसने एक हाथ उठाया और हाथ से इशारा किया। वेव का मतलब हाथ हिलाया या फिर हाथ से इशारा किया। Follow me, he was saying, follow me, मेरे पीछे आओ। वो कह रहा था मेरे पीछे आओ। He knows that I am lost, I thought. He's trying to help me. उसको मालूम है कि मैं खो गया हूं, मैंने सोचा, और वो मेरी मदद करना चाहता है। He turned his aeroplane slowly to the north. उसने धीरे से अपना जो विमान है वो नॉर्थ यानी कि उत्तर दिशा की तरफ झुकाया। In front of my Dakota, और उसने मेरे डकोटा विमान के आगे की तरफ उड़ान भरना शुरू किया और वो उत्तर दिशा की तरफ मुड़ रहा था। So that it would be easier for me to follow him. वो मेरे आगे आगे इसलिए उड़ान भर रहा था ताकि मैं उसका पीछा आराम से कर सकूं। I was very happy to go behind the strange aeroplane like an obedient child. मैं बहुत ही खुश था उस विमान के पीछे पीछे जाने में। स्ट्रेंज यानी कि विचित्र एरोप्लेन, क्यों? उसकी लाइटें भी नहीं जल रही थी और वो कहां से प्रकट हुआ पता नहीं। Like an obedient child. Obedient child क्या होता है? आज्ञाकारी बच्चे की तरह। बिल्कुल एक आज्ञाकारी बच्चे की तरह मैं उस विमान के पीछे पीछे चल दिया। After half an hour the strange black aeroplane was still there in front of me in the clouds. आधे घंटे के बाद भी वो जो विचित्र सा काले रंग का एरोप्लेन था, काले रंग का, काले रंग का जो विमान था, वो बिल्कुल मेरे सामने था बादलों के अंदर। नाउ, अब उसके बाद क्या हुआ? वो जो काले रंग का विचित्र सा विमान आगे आगे उड़ रहा था, वो विमान कहाँ लेकर गया? क्या वो दोनों बादलों से निकल पाए? क्या वो दोनों सही जगह पहुंच पाए या फिर तूफान में खो गए? ये अब हम अगले वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। जय हिंद बच्चों, हम कहानी पढ़ रहे हैं The Black Aeroplane. और पिछले वीडियो में हमने देखा कि जो पायलट का विमान है वो बहुत ही घने काले बादलों में फंस गया है। उसके कंपास ने काम करना बंद कर दिया, एरोप्लेन के यंत्रों ने ठीक से काम करना बंद कर दिया और उसे बाहर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। पायलट बिल्कुल भी समझ नहीं पा रहा था कि वो किस प्रकार इससे बाहर निकलेगा। तभी अचानक उसे अपने आगे एक काले रंग का विमान उड़ता हुआ दिखाई दिया जिसकी लाइट्स नहीं थी। उस विमान में बैठे हुए पायलट ने इशारा किया कि मेरे पीछे पीछे आओ, और जो पायलट है वो उसके पीछे पीछे उन बादलों को चीरता हुआ चल दिया। अब आगे देखते हैं क्या हुआ। Now there was only enough fuel in the old Dakota's last tank to fly for 5 or 10 minutes more. पिछले वीडियो में आपने देखा था कि जो पायलट है उसने अपने विमान का आखिरी फ्यूल टैंक ऑन किया था, स्विच ऑन किया था, यानी कि अब उसके पास बहुत कम तेल बचा हुआ है। पिछले आधे घंटे से तो वैसे भी वो उड़ान भर रहा था बादलों के बीच। तो अब डकोटा में केवल इतना फ्यूल था, इतना ईंधन था कि वो करीब 5 या 10 मिनट और उड़ सकता था बस। I was starting to feel frightened again. अब मैं दोबारा से डरने लग गया। फ्राइटेंड का मतलब होता है डरना। But then he started to go down and I followed through the storm. लेकिन फिर वो नीचे की तरफ जाने लग गया और तूफान के बीच में मैं भी उसके पीछे पीछे उड़ने लग गया। Suddenly I came out of the clouds and saw two long straight lines of lights in front of me. It was a runway, an airport. I was safe. अचानक मैं बादलों में से बाहर निकल आया और देखा कि दो सीधी पट्टियां मेरे आगे हैं। ये एक रनवे था, ये एक एयरपोर्ट था, यानी कि हवाई अड्डा था। मैं हवाई अड्डे पे पहुंच चुका था और वो भी हवाई अड्डे के रनवे पे। I was safe, मैं एकदम सुरक्षित था। I turned to look for my friend in the black aeroplane, but the sky was empty. मैंने आसपास मुड़ करके जो काले विमान में बैठा हुआ मेरा दोस्त था, जिसके कारण मैं यहाँ पहुंचा था, मैंने उसे ढूंढने की कोशिश की, लेकिन आसमान एकदम खाली था। एम्प्टी मतलब खाली। There was nothing there, वहां पर कुछ भी नहीं था। नथिंग मतलब कुछ भी नहीं। The black aeroplane was gone. जो काले रंग का विमान है वो जा चुका था, वो गायब हो चुका था। I could not see it anywhere. मैं उसे कहीं भी देख नहीं पा रहा था।
I landed and was not sorry to walk away from the old Dakota near the control tower. मैंने विमान रोका और मुझे बिल्कुल भी खेद नहीं हुआ जब मैं उस विमान से निकल करके दूर चलने लग गया कंट्रोल टावर की तरफ। मेरा विमान था, मुझे बहुत प्रिय था, मगर इस समय मैं कंट्रोल टावर जाना चाहता था। I went and asked a woman in the control center where I was and who the other pilot was. I wanted to say thank you. मैं गया और जाकर के जो महिला बैठी हुई थी कंट्रोल सेंटर में, उससे पूछा कि मैं कहाँ पर हूँ। वेयर I was मतलब मैं कहाँ पर हूँ, and who the other pilot was, और वो दूसरा पायलट कौन था। मैं उसका धन्यवाद देना चाहता था। She looked at me very strangely and then laughed. उसने मेरी तरफ बहुत ही अजीब तरीके से देखा और उसके बाद हंसने लग गई। Another aeroplane up there in this storm. दूसरा विमान ऊपर वहां पर उस तूफान में। No other aeroplanes were flying tonight. Yours was the only one I could see on the radar. और कोई भी विमान आज उड़ान नहीं भर रहा था, केवल आपका ही विमान था जो मुझे रेडार पे दिखाई दे रहा था। रेडार मतलब रेडार मतलब एक यंत्र होता है जिसके द्वारा हम देख सकते हैं कि विमान कि आसमान में क्या-क्या उड़ रहा है और कहां-कहां पर है। तो उस महिला ने बोला कि उस रेडार पे मुझे केवल आप ही का विमान दिख रहा था और तो कोई भी विमान आज उड़ान नहीं भर रहा था। So who helped me to arrive there safely without a compass or a radio? तो फिर बिना कंपास के और बिना रेडियो के मुझे यहाँ पे सुरक्षित पहुंचाने में किसने मेरी मदद की? And without any more fuel in my tank, और मेरे विमान की टंकी में तो और ईंधन भी नहीं था। Who was the pilot on the strange black aeroplane? ये कौन सा पायलट था जो विचित्र से काले रंग के विमान में था? Flying in the storm without lights, जो तूफान में उड़ रहा था बिना लाइट्स के। तो ये जो प्रश्न है, ये सभी प्रश्न उस पायलट के मन में आए कि ये कौन सा विमान था जो मुझे यहां तक लेकर आया, वो कौन था जो मुझे सुरक्षित उस घने तूफान में से बाहर निकाल के ले आया। असली में तो कोई विमान वहां पे था नहीं, क्योंकि कंट्रोल टावर को कोई भी विमान ऊपर तूफान में दिखाई ही नहीं दिया। तो क्या कोई अदृश्य शक्ति थी जिसने पायलट की मदद की? क्या कोई अलौकिक शक्ति थी जिसने पायलट की मदद की? आपने चमत्कार की बातें अक्सर सुनी होंगी, जब लोग कहते हैं कि हमारे साथ ये चमत्कार हुआ, अचानक से कोई आया और उसने हमारी मदद कर दी। तो क्या ये भी इसी प्रकार का चमत्कार था? आप इन सभी प्रश्नों के बारे में सोचिए और दोबारा से यह चैप्टर पढ़ लीजिए। आशा करती हूं आपको ये चैप्टर अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।
तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? आशा करते हैं आपने इसका आनंद भी उठाया होगा और आपको समझ भी आया होगा। क्या आप जानना चाहते हैं कि अगले वीडियो में क्या हुआ? अपने पाठ के बाकी वीडियोस देखने के लिए गूगल प्ले स्टोर से मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए VidyaSaar. आप चाहें तो हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हैं www.vidyasaar.com। यहाँ पर आपको केवल अंग्रेजी के नहीं, विज्ञान और गणित के वीडियोस भी देखने को मिलेंगे। तो फिर बाकी वीडियोस के लिए मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलते हैं।